नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह रीवा प्रवास पर थे। पिछले तीन दिन जिस तरह से वो रीवा में थे, रीवा के अलग-अलग विधानसभा क्षेत्रों में पहुंचे, उससे तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर अचानक से नेता प्रतिपक्ष का रीवा दौरा क्यों हुआ। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आखिर इसकी बड़ी वजह क्या है। Madhya Pradesh में 2023 में विधानसभा चुनाव है और विधानसभा चुनाव के ठीक पहले लगभग आठ से नौ महीने का समय है, प्रत्याशियों का चयन, तमाम चीजें कांग्रेस के लिए रीवा में एक बड़ी चुनौती है। चुनौती इसलिए है क्योंकि पिछले लंबे समय से कांग्रेस को इस जोन में, या फिर यह कहा जाए कि 2018 चुनाव में जो करारी हार मिली, उसके पहले भी जिले का प्रदर्शन संतोषजनक नहीं रहा है। 2018 में जब विधानसभा चुनाव हुए तो आठ की आठ सीटों पर बीजेपी का कब्जा हो गया। ऐसी परिस्थिति में कांग्रेस के सामने चुनौतियां खड़ी होती गईं और ये चुनौतियां बहुत बड़ी हो गईं। आपसी मनमुटाव, गुटबाजी, तमाम चीजें रही। पिछले दिनों जब नगर निगम का चुनाव हुआ तो रीवा में कांग्रेस को जीत मिली। उसके बाद से यह लगा कि अब 2023 की तैयारियां अभी से शुरू कर देनी चाहिए। नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह रीवा जब पहुंचे, रीवा विधानसभा, सिमरिया विधानसभा, सिरमौर, तमाम जगह पहुंचे, गुढ़ भी गए थे। वजह यह है कि कमलनाथ बहुत करीब से देखना चाहते हैं कि आखिर रीवा में क्या कुछ चल रहा है, रीवा के राजनीतिक समीकरण क्या इशारा करते हैं और क्या संभावनाएं बन सकती हैं। क्योंकि रीवा ऐसी सीटों में है, रीवा सहित रीवा जिले की ही तीन चार सीटें ऐसी हैं जिन पर प्रत्याशी चयन की प्रक्रिया कमलनाथ कम से कम चार से पांच महीने पहले ही पूरा करना चाहते हैं। कारण यह है ताकि प्रत्याशी को समय मिले और बीजेपी का जो गढ़ इतना मजबूत हुआ विंध्य में, रीवा में, वो तोड़ा जाए, जिसके लिए बाकायदे पूरी तैयारी चल रही है। नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह जब रीवा में थे तो वो तमाम जगह जहां-जहां शामिल हुए, जिन विधानसभा क्षेत्रों में गए, उससे एक चीज साफ हो गई कि वो ये भांपने आए हैं कि आखिर यहां किस तरह के प्रयोग किए जाएं, यहां किस तरह से प्रत्याशी चयन में सावधानियां बरती जाएं, कैसे सबको एक किया जाए। यह देखा गया कि जब वो स्थानीय नेताओं के साथ चर्चा कर रहे थे तो बार-बार एक बात का जिक्र कर रहे थे, 2023 में Madhya Pradesh में कांग्रेस की सरकार बनेगी, इसलिए सब एकजुट होकर काम करें। क्या ये एकजुटता 2023 में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस बरकरार रख पाएगी? जिस तरह से दो हजार 22 में जब ये चुनाव हुआ, नगर निगम का चुनाव हुआ, उसमें जो एकजुटता दिखी। चुनौतियां बहुत बड़ी हैं, रीवा विधानसभा सीट हो चाहे देवतलाब विधानसभा सीट हो, गुढ़ हो, हर जगह कहीं ना कहीं दावेदार जो सक्रिय हैं उनको, उनकी जमीनी हकीकत को भी भांपने का एक काम नेता प्रतिपक्ष कर रहे थे। जिस तरह से वो लोगों से संवाद कर रहे थे उससे एक चीज तो साफ हो गई कि आखिर क्या कुछ चल रहा है, कौन बगावती तेवर अपना सकता है, कैसे लोगों के बीच सामंजस्य बैठाया जाए, पार्टी के अंदर क्या कुछ बड़े फेरबदल किए जाने हैं, संगठन का विस्तार करना, संगठन में कुछ परिवर्तन करना, तमाम चीजों पर स्थानीय जनप्रतिनिधियों से, नेताओं से, विधानसभावार नेताओं से उन्होंने संवाद किया। कार्यकर्ताओं की जो बैठक की उसमें भी स्पष्ट संकेत दिए कि किसी भी तरह से बगावत या पार्टी के खिलाफ जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, क्योंकि हमारी सरकार आ रही है, इसलिए सबको एकजुट होकर लड़ना है। एक चीज तो साफ है कि रीवा कमलनाथ के लिए एक बड़ी चुनौती है। उनको पता है कि यहां पर आठ की आठ सीटें 2018 में हार चुके हैं, तेईस में क्या तैयारी रखें कि ज्यादा से ज्यादा सीटें मिलें। हालांकि प्रभारी प्रताप भानु शर्मा लगातार सक्रिय रहे, अब भी उनके दौरे जब रहते हैं तो सिर्फ संगठन और कार्यकर्ताओं की बात करते हैं, लेकिन डॉक्टर गोविंद सिंह का इस बीच ये दौरा इशारा ही करता है कि तैयारियां अब तेज हो गई हैं। मिशन 2023 के लिए कांग्रेस ने कमर कस ली है। बहुत बहुत धन्यवाद।